हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel UP exam crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम केंद्र सरकार की एक महत्वपूर्ण योजना को लेकर आए हैं, जिसका नाम है Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana. और इससे पहले भी हम उत्तर प्रदेश सरकार की आठ योजनाओं के बारे में डिटेल में वीडियो बना चुके हैं और केंद्र सरकार की योजनाओं का ये हमारा दूसरा वीडियो है। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana के बारे में। तो क्या है Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana? Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi भारत सरकार की महत्वपूर्ण योजनाओं में से एक योजना है, जो छोटे और सीमांत किसान जिनके पास दो हेक्टेयर 4.9 एकड़ से कम भूमि है, उनको आर्थिक सहायता प्रदान करती है। इस योजना के तहत सभी किसानों को न्यूनतम आय सहायता के रूप में प्रति वर्ष छः हज़ार रुपया मिल रहा है। यह एक दिसंबर 2018 से लागू योजना किसानों के लिए वरदान साबित हो रही है। Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana के तहत छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष प्रत्येक पात्र किसान को तीन किस्तों में भुगतान किया जाता है और सहायता राशि सीधे उनके बैंक खातों में जमा हो जाती है, जिसमें प्रत्येक चार माह के बाद किसान को दो हज़ार की सहायता राशि दी जा रही है। तो देखिए, इस योजना के तहत क्या है, ये उनके लिए है छोटे और सीमांत किसानों के लिए जिनके पास दो हेक्टेयर से कम भूमि है। और इस योजना के तहत क्या है कि प्रति वर्ष उन किसानों को छः हज़ार रुपया आर्थिक सहायता राशि दी जाती है और यह छः हज़ार रुपये जो हैं वो तीन किस्तों में दिए जाते हैं। वह एक किस्त में उन्हें दो हज़ार रुपये के हिसाब से तीन किस्तों में छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष दिए जाते हैं और इस योजना को एक दिसंबर 2018 को लागू किया गया था। आगे देखते हैं, योजना की शुरुआत 2018 वर्ष 2018 के रबी सीजन में की गई थी। उस समय सरकार ने इसके लिए बीस हज़ार करोड़ रुपए का अग्रिम बजटीय प्रावधान करा लिया था, जबकि योजना पर सालाना खर्च पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए आने का अनुमान था। छोटे किसानों के लिए यह योजना अत्यंत उपयोगी सिद्ध हुई है। बुवाई से ठीक पहले नकदी संकट से जूझने वाले किसानों को इस नकदी से बीज, खाद और अन्य इनपुट की उपलब्धता में सहूलियत मिल रही है। तो देखिए, इस योजना की शुरुआत जो है वो वर्ष 2018 में रबी के सीजन में की गई थी और ये जो योजना है वो छोटे किसानों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी सिद्ध हुई है, क्योंकि बुवाई के ठीक पहले इसकी जो है किस्त वो पे की जाती है। तो नकदी, इस नकदी से क्या होगा कि जो छोटे किसान हैं जिन्हें बीज, खाद और अन्य सामान जो होते हैं बुवाई के लिए, तो उसके ख़रीदने में यह जो है धनराशि उन्हें सहायता करती है। आगे देखते हैं, योजना का उद्देश्य क्या है? तो देखिए, इस योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना का प्राथमिक उद्देश्य देश के लघु एवं सीमांत किसानों को प्रत्यक्ष आय संबंधी सहायता प्रदान करना है। यह योजना लघु एवं सीमांत किसानों को उनकी निवेश एवं अन्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए आय का एक निश्चित माध्यम प्रदान करती है। योजना के माध्यम से लघु एवं सीमांत किसानों को साहूकारों तथा अनौपचारिक ऋणदाता के चंगुल से बचाने का प्रयास किया जा रहा है। तो इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो यही है कि जो छोटे किसान हैं और लघु सीमांत किसान हैं तो उन्हें जो है आय संबंधी सहायता प्रदान करना और उनकी जो ज़रूरतें होती हैं, जो खेती के संबंध में जो भी उनकी ज़रूरतें होती हैं उनको, उनके लिए एक निश्चित आय का जो है माध्यम मिल सके। और एक उद्देश्य ये भी है इस योजना का कि जो छोटे और लघु किसान हैं उन्हें किसी साहूकार या कोई ऋणदाता है उसके सामने जो है झोली ना फैलानी पड़े। तो यही इस योजना का उद्देश्य है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए, इस योजना का लाभ किसे नहीं मिलेगा? तो इन किसानों को नहीं मिलेगा पीएम किसान सम्मान निधि योजना का फ़ायदा। किसे किसे नहीं मिलेगा? देखिए, आपके नाम नहीं है खेत। अगर आपके नाम खेत नहीं है तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। क्या है? पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेने के लिए किसान के नाम खेती की ज़मीन होनी चाहिए। यदि कोई किसान खेती कर रहा है लेकिन खेती उसके नाम नहीं है तो वह लाभार्थी नहीं होगा। अगर खेत उसके पिता या दादा के नाम है तो भी पीएम किसान योजना का फ़ायदा नहीं उठा सकते। तो देखिए, अगर खेती जो है वो आपके पिता के या दादा के या किसी के भी नाम है तो जो भी अभ्यर्थी है उसे इसका लाभ नहीं मिलेगा। तो अगर इस योजना का लाभ लेना है तो खेती को किसान के खुद के नाम कराना होगा। अगला पॉइंट है, अगर कोई खेती की ज़मीन का मालिक है लेकिन वह सरकारी कर्मचारी है या रिटायर हो चुका है, मौजूदा या पूर्व सांसद, विधायक, मंत्री, उन्हें पीएम किसान योजना का लाभ नहीं मिलता। इसके अलावा प्रोफेशनल रजिस्टर्ड डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, चार्टर्ड अकाउंटेंट या इनके परिवार के लोगों को इस योजना का फ़ायदा नहीं मिलता है। तो देखिए, इस योजना का फ़ायदा किसे नहीं मिलेगा कि अगर कोई व्यक्ति सरकारी कर्मचारी है तो उसे इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, या फिर वो रिटायर हो चुका है तो भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, या फिर कोई सांसद है, पूर्व सांसद है, विधायक है या उनके परिवार से कोई मंत्री है तो उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। और इसके अलावा कोई प्रोफेशनल रजिस्टर्ड डॉक्टर है, इंजीनियर है, वकील, चार्टर्ड अकाउंटेंट ये हैं तो इनमें से किसी को इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। आगे देखते हैं।
और किसे नहीं मिलेगा लाभ? तो दस हज़ार से अधिक, दस हज़ार रुपये से अधिक पेंशन पाने वाले को नहीं मिलता फ़ायदा। तो अगर किसी व्यक्ति को दस हज़ार रुपये से अधिक पेंशन मिलती है तो उसे इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। देखिए, अगर कोई व्यक्ति खेत का मालिक है लेकिन उसे दस हज़ार रुपये महीने से अधिक पेंशन मिलती है तो वह इस योजना के लाभार्थी नहीं हो सकते। आयकर देने वाले परिवारों को भी इस योजना का फ़ायदा नहीं मिलेगा। और अगर कोई परिवार है वो आय देता है, आयकर, इनकम टैक्स अगर वो जो है फॉर्म फिल करते हैं तो उसे भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। और देखिए, इन्हें नहीं मिल सकता फ़ायदा और किसे नहीं मिलेगा फ़ायदा। देखिए, जो खेती की ज़मीन का इस्तेमाल कृषि कार्य की जगह दूसरे कामों में कर रहे हैं। अगर देखिए कोई व्यक्ति जो है खेती की ज़मीन है और उसका उपयोग किसी दूसरे काम में कर रहे हैं या उससे कोई दूसरा उस जग ज़मीन में कोई दूसरा रोज़गार उन्होंने तैयार किया है तो उन्हें भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। गाँव में बहुत से किसान दूसरों के खेती पर किसानी का काम तो करते हैं लेकिन किसान खेत के मालिक नहीं होते। खेत के मालिक को फसल का कुछ हिस्सा या पैसे देते हैं। ऐसे किसान इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते। तो देखिए, अगर कोई भी किसान है, अगर किसी की दूसरे की खेती है और उसमें वो काम करते हैं तो उन्हें भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। ये हमने पहले ही बताया है कि उसी को लाभ मिलेगा जिसके नाम पर वो खेती होगी। अब आगे देखते हैं। अब देखिए, इस योजना का लाभ किसे मिलेगा, ये देखिए, छोटे और सीमांत परिवारों को लाभ मिलेगा। लघु एवं सीमांत किसान परिवार, इसकी परिभाषा में ऐसे परिवारों को शामिल किया गया है जिसमें पति, पत्नी और 18 वर्ष तक की उम्र के नाबालिग बच्चे हों या ये सभी सामूहिक रूप से दो हेक्टेयर यानी करीब पाँच एकड़ तक की ज़मीन पर खेती करते हों, यानी पति, पत्नी और बच्चों को एक इकाई माना जाएगा। जिन लोगों के नाम एक फरवरी 2019 तक लैंड रिकॉर्ड में पाया जाएगा वही इसके हकदार होंगे। और देखिए, इस योजना का लाभ उसी को मिलेगा जिनकी जो एक फरवरी से 2000 एक फरवरी 2019 तक उनकी जो भूमि है उसका रिकॉर्ड होगा। लैंड रिकॉर्ड में अगर उनका जो है रिकॉर्ड पाया जाएगा तो उन्हें ही इस योजना का लाभ मिलेगा एक फरवरी 2019 तक। अगला पॉइंट इसमें देखिए, लाभ के लिए कृषि विभाग में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, प्रशासन उसका वेरिफिकेशन करेगा। इसके लिए ज़रूरी कागजात होने चाहिए। तो देखिए, डॉक्यूमेंट आपको क्या-क्या रखने हैं। रेवेन्यू रिकॉर्ड में ज़मीन मालिक का नाम, सामाजिक वर्गीकरण, अनुसूचित जाति और जनजाति, आधार नंबर होना चाहिए, बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए और मोबाइल नंबर आपको देना होगा। तो ये आपको जो है आ, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट रखने हैं तो वो हो गए, और किसे लाभ मिलेगा तो ये भी हमने आपको अभी बताया है।
तो दोस्तों, ये थी Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana, जिसके बारे में हमने डिटेल में जाना कि क्या है योजना और उसके तहत क्या प्रावधान है और उसका उद्देश्य क्या है और किसे लाभ मिल सकता है और किसे लाभ नहीं मिल सकता है। तो दोस्तों, और दोस्तों जो लोअर टू के कैंडिडेट हैं जिनके भी interview होते जाएं तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि वो भी जो भी उनसे क्वेश्चन पूछे जाएं तो कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर शेयर करें, ताकि और भी जो अभ्यर्थी हैं जिनका interview होना बाकी है उन्हें उससे थोड़ी बहुत हेल्प मिल सके। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.